अस्सलाम वालेकुम, welcome to gfxmentor। मैं आपका टीचर इमरान और आज 3d lights के ऊपर हम बात करेंगे। आज सिर्फ एक ही तरह की लाइट देखेंगे, Point Light, और एक और एम्बिएंट लाइट ज़रूर देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, सो, um, सो बेसिकली आपके after effects में, हमारे after effects में, हम सबके after effects में चार तरह की लाइट्स होती हैं। एक होती है आपकी पैरेलल लाइट, एक होती है स्पॉट लाइट, एक होती है Point Light और एक होती है आपकी एम्बिएंट लाइट। अब ये क्या है, आज हम सिर्फ देखेंगे दो तरह की लाइट्स, एक Point Light और एक है एम्बिएंट लाइट। नाउ पहले समझ लें point light. Point light is just like a bulb, और बल्ब की खासियत होती है कि जैसे ही हम ऑन करते हैं उसकी रोशनी हर जगह फैल रही होती है। So yes, that is a point light, right. On the other hand अगर स्पॉट लाइट की बात करें तो सबको पता है स्पॉट लाइट क्या होती है। एक जगह से लाइट आती है और एक बीम बन रही होती है, बीम नहीं दिखती वैसे, स्पॉट uh, दिखता है, ठीक है। सो दैट इज स्पॉट लाइट, वो हम आगे वाली क्लास में देख लेंगे, लेकिन आज के लिए point light. So first of all मैं सिंपली एक काम ये कर रहा हूँ कि मेरे पास एक ब्लैंक कॉम्पोजिशन है और मैं इसमें एक आ, ले रहा हूँ सॉलिड, बड़ा सारा सॉलिड ले लें, छोटा सा ले लें, बड़ा ले लें, ज़्यादा बेहतर है। मैं 2000 बाई 2000 पिक्सल्स का एक सॉलिड ले रहा हूँ, ठीक है। और ये समझ लें स्टार्ट से ही हमारी फ्लोर रहेगी, सही है। बल्कि मैं इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ, it's too dark for now. Let's say मैंने ये लाइट ग्रे कलर ले लिया, मिड ग्रे, ठीक है। और make sure it is three D and आपका यहाँ पर व्यू जो है मैं अपना uh, इस वक्त फ्रंट व्यू रख रहा हूँ। आप चाहें तो टू व्यूज़ रख लें ताकि आपको नज़र आता रहे। सो मैं एक में अपना फ्रंट व्यू रख रहा हूँ और दूसरे में अपना कस्टम व्यू रख रहा हूँ। ये आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ कि कस्टम व्यू से फ़ायदा क्या होता है कि हम अपना प्रीव्यू देख सकते हैं। नाउ इस वाले में मैं अपने इस फ्लोर को, ठीक है, थोड़ा सा रोटेट करना चाह रहा हूँ एक्स एक्सिस पे 90 डिग्री, ठीक। इसको मैंने 90 डिग्री एक्स एक्सिस पे रोटेट कर दिया और इसको मैं ला रहा हूँ थोड़ा सा नीचे। So this is my floor, बड़ा सिंपल सा, ठीक है। और इसके ऊपर मैं कुछ ज़्यादा नहीं कर रहा, मैं सिर्फ कुछ लिख देता हूँ, टेक्स्ट लिख देते हैं, ठीक है। जिस तरह से पहली वाली इंट्रो वाली क्लास में हमने आ, किया था। सो मैं थ्री डी टाइप कर दिया है एंड इस वक्त इसमें आ, कलर आप चाहें तो लाइट ग्रे या यही वाला कलर पिक कर लें या जो भी आप कलर पिक करना चाहें, ठीक है। मैं लेट से इसको आ, थोड़ा सा रेड कलर ले रहा हूँ, ठीक है। ना ये अभी आपको यहाँ पर करंटली नहीं दिखेगा because this is not three D. जैसे ही आप थ्री डी करेंगे तो ये नज़र आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ओके, और इसको ला करके बिठा दें इस फ्लोर पर, दैट्स इट।
ये आ गया हमारे फ्लोर पर, ठीक है। सो, अब यहाँ पर आपको दिख रहा है कि जी हमारे पास एक है फ्लोर और एक है टेक्स्ट थ्री डी, और इस पर हम लगाना चाह रहे हैं बत्तियाँ। एंड, uh, बत्तियाँ सिंपली हम यूँ लगाएंगे कि मैं न्यू लाइट ले रहा हूँ, ठीक है, और ये रही आपके पास चार टाइप्स की, parallel, spot, point and ambient. So आज हम देखेंगे सिर्फ point and ambient. Point light is just like bulb, जैसे मैंने बताया था, बाय डिफ़ॉल्ट आपके पास ये सारी चीज़ें ऑफ होती हैं, लेट इट बी ऑफ, कोई मसला नहीं है। आ, लाइट का कलर वाइट रख रहे हैं, इंटेंसिटी हंड्रेड परसेंट रख रहे हैं, ओके करें, और ये एक लाइट लग चुकी। नाउ अगर आप गौर से देखें तो आपको आपकी लाइट के भी एक्स वाई जेड एक्सेस के ये एरोज नज़र आ रहे हैं, आप इनको मूव कर सकते हैं। नाउ आप चाहें तो अपना टॉप व्यू ले लें ताकि आपको और ज़्यादा समझ में आए कि लाइट आपने लगाई किधर है, सही है। टॉप व्यू से आप आके देखें तो this is the front of three D, सही है, ये वाला पार्ट फ्रंट है। कैसे पता चल रहा है? ये ब्लू एरो आपकी तरफ पॉइंट कर रहा है, दैट मीन्स कि this is the front part, ठीक है। और ये वाला पार्ट जो है, यानी ये जो है ये हमारी लाइट है, इसको आप जितना करीब करना चाहें या दूर करना चाहें it's up to you. So मैं इसको थोड़ा सा दूर ही रख रहा हूँ और मैं ये चाह रहा हूँ कि थोड़ी सी लाइट ऊपर की तरफ आ जाए ना। ऊपर करने के लिए ऑब्वियसली यार इस टॉप व्यू से हमें नहीं समझ में आएगा कि हम ऊपर कर रहे हैं या नहीं। आप चाहें तो यहाँ से भी पकड़ के कर सकते हैं ऊपर, ठीक है। बस ये मेक श्योर कि आपने ये वाई एक्सेस यानी ग्रीन वाले एरो से पकड़ा हुआ है, ठीक है। दूसरी चीज़ आप ये कर सकते हो कि आप यहाँ से फ्रंट व्यू ले लो, आपको इससे भी अंदाज़ा हो जाएगा कि जी आपकी लाइट कितनी ऊपर मौजूद है। ये रही आपकी लाइट, इसको आप ऊपर लेके जाना चाह रहे हैं ऊपर ले जाएं, नीचे लाना चाह रहे हैं नीचे ले जाएं। ना प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त लाइट तो लग चुकी है, लेकिन एक चीज़ आप देखें कि हमारे एनवायरनमेंट में अंधेरा बहुत है। ना हम मज़ीद लाइट तो नहीं लगाना चाह रहे, बस मैं ये चाह रहा हूँ कि रोशनी तो थोड़ी सी ज़्यादा हो ना। तो दो काम हो सकते हैं, एक तो ये कि मैं इसकी इंटेंसिटी जाके बढ़ा दूँ, सो यहाँ से प्रीव्यू ऑन रखिएगा, राइट, और मैं यहाँ से इसकी इंटेंसिटी बढ़ा रहा हूँ। लेकिन अब यहाँ देखें इस जगह पे बहुत ज़्यादा हॉटस्पॉट आ रहा है, ये मुझे नहीं चाहिए। So let's do one thing, इस लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाए नहीं, ठीक है, इसको आप रहने दें हंड्रेड परसेंट पे, दैट्स कम्प्लीटली फाइन। इंस्टेड मैं एक और लाइट लगाना चाह रहा हूँ, ठीक है, और मैं अभी शेडो वगैरह सब लाऊंगा इसमें, लेकिन पहले एम्बियंट लाइट समझ लें कि क्या होती है। सो, कई मरतबा ऐसा होता है कि लाइट चली जाती है, आपके कमरे में लाइट ऑन नहीं होती है, लेकिन फिर भी you are able to see things, और वो एक एम्बियंट लाइट होती है जो कि कई बार दूसरी चीज़ों से रिफ्लेक्ट होकर के आपके पास आ रही होती है, सही है। So that is ambient light, और एम्बियंट लाइट होना बहुत ज़रूरी है, आपके एनवायरनमेंट में होती है। सो, यहाँ पर ये जो इतना फेक सा लग रहा है वो इस वजह से कि यहाँ पर इस वक्त एम्बियंट लाइट मौजूद बिल्कुल भी नहीं है। सो, मैं यहाँ पर एक न्यू लाइट क्रिएट कर रहा हूँ, that is ambient light, new light. Simply यहाँ पे राइट क्लिक करें, न्यू एंड लाइट, और मैंने यहाँ से लिया एक एम्बियंट लाइट। नाउ अगर एम्बियंट लाइट को आप 100% रख देंगे तो बहुत ज़्यादा रोशनी हो जाएगी और हमें इतनी ज़्यादा रोशनी नहीं चाहिए। याद रखिएगा एम्बियंट लाइट कभी भी 100% मत रखिएगा। I would suggest go for एक sweet spot like 20 to 30% रख लें, दैट्स परफेक्टली फाइन। सीरियस। अब आपको दिखाऊं कि अगर मैं एम्बियंट लाइट हाइड करता हूं तो कितना अंधेरा है और ऑन करता हूं तो कितनी रोशनी है। सो ओवरऑल थोड़ी सी रोशनी क्रिएट हो गई है, सही है। दूसरी चीज़ कि इस लाइट का जो असर है वो भी हमें दिख रहा है, वाज़े तौर पे दिख रहा है, सही है। ऐसा नहीं है कि ये लाइट का कोई काम नहीं हो रहा और आपको यहाँ पर भी फ्रंट व्यू में दिख रहा होगा, ठीक है। हाँ, अब थोड़ा सा जो फेक लग रहा है वो ये कि अब यार शेडो नहीं है, तो let's do one thing. Again मैं जा रहा हूँ अपनी Point Light में और यहाँ से मैं कास्ट शेडो ऑन कर रहा हूँ। नाउ बाय डिफ़ॉल्ट हो सकता है कि आपकी शेडो की डार्कनेस 100% हो। आ, मैं यूजुअली सजेस्ट यही करता हूँ कि इसको 100% वगैरह ना रखें, सही है। लेट्स से मैं पहले आपको दिखा देता हूँ कि शेडो डार्कनेस 100% और शेडो डिफ्यूजन 0 पिक्सल हो तो क्या होता है। शेडो पहली बात तो आया ही नहीं, उसका रीज़न है। उसका रीज़न ये है कि हमारा जो ये मटीरियल है इसका, यानी जो टेक्स्ट लिखा हुआ है, इसकी अभी एबिलिटी नहीं है कि ये शेडो कास्ट करे, ठीक है। अभी हो ये रहा है कि समझ लो लाइट इस, लाइट इसमें से पास थ्रू होकर के जा रही है, सही। बट मैं चाह रहा हूँ कि लाइट को रोके, दैट मीन्स कि यहाँ पे शेडो कास्ट हो, ठीक है। और इसके लिए आप सिंपली ये करें कि यहाँ पर जाएं और मटीरियल ऑप्शंस, बाय द वे इस मटीरियल ऑप्शंस में आने का एक शॉर्टकट आपको बता देता हूँ। सिंपली अपनी लेयर पे डबल टू टाइम्स ए प्रेस कर दें, यानी ए ए जैसे आप प्रेस करेंगे मटीरियल ऑप्शंस आपके ऑन हो जाएंगे। यहाँ से ऑन कर दें कास्ट शेडो, दैट्स इट। ये आया बड़ा भयानक किस्म का शेडो। नाउ अगर आप इसको जूम करके देखें तो आपका शेडो बहुत शार्प आ रहा है और शेडो दूर तक चला जा रहा है, बिल्कुल जैसे बहुत ही ज़बरदस्त सनलाइट आ रही हो, सही है। अगर आप चाहें तो यूं भी रख सकते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं चाह रहा था। मैं ये चाह रहा था कि अपनी लाइट को जाके थोड़ा सा चेंज करूं। Point Light में आया मैं, मैं शेडो की डिफ्यूजन कम कर रहा हूँ, यानी डार्कनेस, ठीक है। डार्कनेस कम की और डिफ्यूजन बढ़ा रहा हूँ। डिफ्यूजन क्या है कि ये आगे जाते जाते शेडो डिफ्यूज़ हो जाए। ना ये इतना लंबा शेडो क्यों आ रहा है? क्यों? क्योंकि यार हमने लाइट बहुत नीचे रखी हुई है, यानी कि अगर आपके भी हेड के पास लाइट हो तो आपका भी इतना आ, लंबा शेडो क्रिएट हो रहा होगा डेफिनेटली। सो एक काम करते हैं कि इस लाइट को थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ठीक है। दूसरी बात, लाइट को इससे थोड़ा सा दूर कर रहा हूँ मैं, यहाँ से ये पकड़ के मैं थोड़ा सा दूर किया है और इसको और ऊपर कर रहा हूँ। That's it. So this is it. ये अब आपका शेडो कास्ट इस तरह से हो रहा है। आप चाह रहे हैं कि थोड़ा यहाँ आ जाए लाइट, ये ले यहाँ आ जाएगी लाइट, चाहे तो नीचे कर लें, it's up to you, it's up to you. अगर आप चाह रहे हैं डिफ्यूजन बढ़ा दें और बढ़ा दें, बहुत ज़्यादा डिफ्यूज़ होने लगेगा, ठीक है। शेडो की डार्कनेस कम करना चाह रहे हैं और कम कर दें, बढ़ाना चाह रहे हैं बढ़ा दें, सब कुछ आपके पास यहीं पे कंट्रोल है। आप जब चाहें अपनी लाइट पे डबल क्लिक करें एंड यस खेल सकते हैं इसके साथ। नाउ लेट्स सपोज अगर मैं यहाँ रख रहा हूँ और इसकी लाइट का कलर मैं चेंज करना चाह रहा हूँ, लेट्स से मैं लेट्स से इसको थोड़ा सा वार्म कलर की लाइट देना चाह रहा हूँ, ठीक है। ऑलराइट, एक और लाइट लगाना चाह रहा हूँ, न्यू Point Light, थोड़ा सा लेफ्ट साइड पे, new point light, but then इस बार मैं लाइट ले रहा हूँ थोड़ी सी ब्लू और ओके। ना ये वाली लाइट को मैं पकड़ के थोड़ा सा इस तरफ ला रहा हूँ, थोड़ा ऊपर लेके जा रहा हूँ। नाउ कैन यू सी कुछ अजीब सी चीज़ें, और वो अजीब सी चीज़ों में से पहली अजीब सी चीज़ ये है कि, अ, शेडो का कलर ब्लू हो गया, जस्ट बिकॉज कि हमने लाइट का कलर ब्लू रखा था, सही है। सो मैं इसको एक काम करता हूँ, वाइट ही कर देते हैं, ठीक है, बहुत बुरा लग रहा था वो। एनीवेज दिस इज इट। और एक और चीज़ और बता दूं आप लोगों को कि इस वक्त करंटली आपकी ये लाइट थोड़ी सी दूर अगर हम करें तो आपको समझ में आएगा कि हो क्या रहा है। हमारे पास मल्टीपल शेडोज़ कास्ट हो रहे हैं, सी दिस, एक ये शेडो है और एक ये शेडो है। ये बिल्कुल वैसा नहीं हो रहा है जैसे नाइट मैचेस में आपको प्लेयर्स के गिर्द शेडोज़ दिख रहे होते हैं बहुत सारे। तो एक काम हम ये कर सकते हैं कि यार हमें इसका शेडो अगर कास्ट नहीं करना तो आप सिंपली इसमें जाएं, डबल क्लिक करें एंड कास्ट शेडो ऑफ कर दें, ख़त्म बात, इट्स गॉन, ठीक है। अब सिर्फ आपके पास एक ही शेडो आ रहा होगा। आप चाहें तो इसकी इंटेंसिटी कम कर दें, सही है, मैं इसमें इसकी इंटेंसिटी भी कम कर रहा हूँ। सो मेन लाइट हमारी जो की लाइट है, की लाइट याद रखें वो होती है जो कि मेन लाइट होती है, और जो कि हल्की लाइट आ रही होती है वो फिल लाइट होती है, ठीक है। सो दैट्स इट। ये आपका एक सिंपल सा लाइट का आ, काम समझ में आपको आ ही गया होगा। एंड बाय द वे बाद में हमने इसमें कैमरास भी लगाने हैं, स्पॉटलाइट्स भी देखनी है, बहुत कुछ देखना है। आई बिलीव आप लोगों को यहाँ तक के डेफिनेटली समझ में आया होगा। सो आई होप आप लोगों को ये क्लास पसंद आई होगी और Point Light और एम्बिएंट लाइट का काम समझ में आया होगा। आई बिलीव बहुत सारे लाइक्स करने वाले हो और सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.